दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सेल का एक ज़बरदस्त ट्रिक बताने वाला हूँ, जो आपके काफ़ी काम आएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, एक्सेल के अंदर आपके पास कोई ऐसा डाटा है जिसमें रो और कॉलम पे काम किया हुआ है, और अगर आपसे ये कहा जाए कि आप यहाँ पे किसी भी एक रो को हाईलाइट करिए, तो हाईलाइट करने के लिए आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे किसी भी एक रो को सिलेक्ट करेंगे और ये जो यहाँ पे हाईलाइट कलर दिया हुआ है इस पर क्लिक करके जो भी कलर आपको पसंद आएगा आप उस पर क्लिक कर देंगे तो row highlight हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, आपसे ये कहा जाए कि एक बार row highlight करने के बाद आप यहाँ पे इस वाले डाटा में किसी भी रो पे क्लिक करेंगे, वो रो आपका ऑटोमेटिक हाईलाइट हो जाना चाहिए। जैसे देखिए यहाँ पे मैंने एक सीट पे बना रखा है, ये यहाँ पे हेडिंग है, वही सेम डाटा यहाँ पर, और मैं यहाँ पे जिस रो पे क्लिक करूँगा वो रो आपका ऑटोमेटिक हाईलाइट हो जाएगा। तो इसी तरीके से आपको अप्लाई करना है। अगर दोस्तों आपको आता है तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर आपने इस टाइप के फार्मूले का यूज नहीं किया है, जैसा कि मैंने यहाँ पे अप्लाई किया हुआ है, तो जानने के लिए इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे हैं। और आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चलो सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर दें। तो चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि आपको यहाँ पे कौन सा फार्मूला यूज करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने वही सेम डाटा लिया हुआ है और मैं यहाँ पे कहीं भी क्लिक करूँगा तो कोई भी रो यहाँ पे हाईलाइट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे किसी भी रो पे क्लिक करने के बाद उसे हाईलाइट करने के लिए सबसे पहले आपको डाटा को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे होम टैब के अंदर एक ऑप्शन दिया हुआ है कंडीशनल फॉर्मेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। नीचे यहाँ पे दिया हुआ है न्यू रूल, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें आपको सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, use a formula to determine which cell to format है। इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया फॉर्मेट वैल्यू, ये देखिए यहाँ पे एक बॉक्स है, इसमें आपको एक छोटा सा फार्मूला टाइप करना है। कैसे टाइप करना है, आपको टाइप करना equal to row bracket start bracket close है। दोबारा से आपको टाइप करना है equal to cell bracket start करके इसमें आपको इन्वर्टेड कॉमा लगाना है और टाइप करना है रो, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज करके आपको ब्रैकेट क्लोज करना है। तो ये फॉर्मूला हमने यहाँ पे इस तरीके से टाइप कर दिया। सेम ऐसे आपको टाइप करना है, यहाँ पे फॉर्मेट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपने अकॉर्डिंग फॉर्मेटिंग सेलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पे फिल पे चला गया और यहाँ पे ले लिया जैसे मैंने ये ब्लू कलर और ये जो फॉन्ट कलर दिया हुआ है यहाँ पे लिया मैंने वाइट कलर है। नीचे यहाँ पे दिया ओके का बटन, ओके पे क्लिक करना है और ओके पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे एक रो यहाँ पे हमारा हाईलाइट हो गया। देखिए अभी यहाँ पे हम जिस पे क्लिक करेंगे वो रो यहाँ पे हाईलाइट नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे हमें जिस रो पे क्लिक करना है वो रो ऑटोमेटिक हाईलाइट हो जाए। तो इसके लिए आपको यहाँ पे जो सीट है इस पे राइट क्लिक करना है और इसमें यहाँ पे दिया हुआ है कि व्यू कोड का ऑप्शन, देखिए ये दिया हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है और आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगा Microsoft Visual Basic for application का एक पेज है। और ये जो दिया हुआ है जनरल, जनरल की जगह पे आपको यहाँ पे करना है वर्कशीट। देखिए यहाँ पे एक एरो है, इस पे क्लिक करना है और इसके अंदर आप यहाँ पे सकते हैं दो ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है वर्कशीट और इसमें यहाँ पे सिर्फ आपको टाइप कर देना है टारगेट। देखिए टारगेट और डॉट लगाएंगे तो एक लिस्ट ओपन होगा, इसमें आपको टाइप करना है कैलकुलेट। देखिए यहाँ पे लिस्ट में आ चुका है, आपको सिर्फ टैब की प्रेस कर देना है, कैलकुलेट ऑटोमेटिक यहाँ पे पूरा आ जाएगा।
और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ इस वाले पेज को आपको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर जिस रो पे क्लिक करेंगे वो रो आपका ऑटोमेटिक हाईलाइट हो जाएगा। ये देखिए मैं यहाँ पे जिस रो पे क्लिक करूँगा यहाँ पे ये जो रो है ऑटोमेटिक यहाँ पे हाईलाइट हो गया। इसी तरीके से आप भी इस तरीके से किसी भी रो को हाईलाइट कर सकते हैं जिस रो पे आप क्लिक करेंगे। और एक बात और याद रखना कि एक्सेल के अंदर कभी भी आप विजुअल बेसिक वाले पेज का यूज करेंगे, कोई भी कोडिंग वहाँ पे टाइप करेंगे तो उस पेज को सेव करने के लिए आपको यहाँ पे फाइल पे क्लिक करना है, यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जहाँ भी आपको सेव करना होगा आप वहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। और ये जो दिया हुआ है सेव एज टाइप है, इसमें यहाँ पे एक्सेल वर्कशीट की जगह पर आपको लेना है एक्सेल माइक्रो इनेबल वर्कबुक है, इस पर क्लिक करना है और जो भी आपको नाम देना नाम दे करके और यहाँ पे सेव पे आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आपको पेज को सेव करना होता है। आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के अंदर जो भी मैंने आपको बताया है वो आपको समझ में आ गया होगा। तो आज का वीडियो आपको थोड़ा बहुत अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें और कंप्यूटर में हमेशा कुछ नया सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर दें। मिलते हैं एक नई वीडियो में। थैंक्स।